नमस्कार, फिर paisa bolta hai में आपका स्वागत है। मैं AnandSrinivasan. आज मार्केट में डेड कैट बाउंस आ गया। डेड कैट बाउंस माने अगर बॉल को आप चौथे या पांचवें फ्लोर से ड्रॉप करें तो वो सरफेस में बाउंस होके फिर वापस उछलता है। वैसे ही आज मार्केट में 120 पॉइंट की बढ़ोतरी आई। तो निफ्टी में जब मैं बोलने के लिए तैयार हो रहा था 120 पॉइंट ऊपर थी। स्मॉल कैप इंडेक्स 2% ऊपर थी, लेकिन पिछले पाँच दिन में 8% गिरी और आज सिर्फ 2% ऊपर आई। इसी को हम डेड कैट बाउंस बोल रहे हैं। कल लगभग 3600 कंपनियां जो है उसमें से 88% ऑफ द कंपनीज, लगभग 3200 कंपनी लोअर क्लोज हुई। लगभग 1100 कंपनियां लोअर सर्किट में क्लोज हुई। 200 की ऊपर कंपनियां 52 वीक लो में क्लोज हुई। ये सब ये इंडिकेट कर रहे हैं कि मार्केट की पोजीशन बहुत वीक है। आज भी बैंक निफ्टी 150 पॉइंट नीचे है। फिर क्यों मार्केट ऊपर जा, जा रही है? मार्केट ऊपर जा रही है दो सेक्टर के कारण। एक है आईटी सेक्टर और दूसरा है फार्मा सेक्टर। दोनों डॉलर इनकम के कारण भारत की मार्केट से प्रोटेक्टेड है, तो इन दोनों की स्टॉक में ऊपरी ऊपर जा रही है। इन दोनों स्टॉक सेक्टर्स ऊपर जा रहे हैं और मार्केट को ऊपर खींच रहे हैं। बैंक्स तो मार्केट को नीचे खींच रहे हैं। कल का ताज़ा खबर ये था कि आईटीसी का इश्यू सेल थ्रू हो गया। बा-, बैट ने 3% बेच दिया। सा-, लगभग सारे बड़े एएमसीज ने आईटीसी को 400 रुपया में खरीदा। ग-, सिंगापुर गवर्नमेंट ट्रस्ट ने भी उसको खरीदा और लगभग तीन बिलियन डॉलर रेस किया बैट ने कर्जा कम करने के लिए। गवर्नमेंट के पास लगभग 8% की स्टेक है जो यूटीआई से उनको मिला था, वो उसको अभी बेचेंगे नहीं, ये अश्योरेंस भी उन्होंने मार्केट को दिया। तो लोग बोल रहे थे कि ये 250, 200 रुपया जाएगा, वो सब तो बेकार हो गया वो प्रेडिक्शन। तो मार्केट में आईटीसी स्टडी है, आज भी दो चार सौ पच्चीस रुपया में है। अगर मार्केट में गिरावट आती है, आईटीसी गिरती है, तो आपको फ़ायदा ही फ़ायदा है, आप इसको कंसिडर कर सकते हो। कल जो जिन स्टॉक्स को हमने कंसिडर की उन्होंने सब आज थोड़ा गेन्स मिला।
नाटको फार्मा को हमने 930 रुपया में कंसिडर किया था, आज वो 970 के ऊपर जा रहा है। सोने के दाम में कोई बदलाव नहीं, सिक्स छः हज़ार एक सौ पैंतीस से लेके एक सौ एक हज़ार एक सौ पचास रुपया में फ्लक्चुएट हो रहा है मार्केट। तो ओवरऑल जीएसटी को लगा के लगभग छः हज़ार छः सौ रुपया के ऊपर मार्केट में सोना ट्रेड हो रहा है और ऊपर जाएगा सोना। अमेरिका में मुद्रास्फीति ऊपर आई, अपेक्षा से पॉइंट वन परसेंट ऊपर आई, तो ट्रेंड साफ है कि इन्फ्लेशन कम नहीं हो रहा है लेकिन बढ़ रहा है। तो इससे मतलब साफ है कि अमेरिका में रेट कट अभी जल्दी में नहीं आएगी, आएगी तो जुलाई में आएगी और उसके लिए भी तीन महीने की ट्रेंड को हम देखना देखना पड़ेगा। ये रहा अमेरिका का न्यूज़। टोयोटा ने अपने वर्कर्स यूनियन से समझौता की है, अपने वर्कर्स के लिए एक बड़ा इंक्रीमेंट दिया है। इससे संकेत है कि संकेत है कि इन्फ्लेशनरी एक्सपेक्टेशंस जापान में फिर से आ गए हैं और अप्रैल में अप्रैल और मई या मई में थोड़ी इंटरेस्ट रेट बढ़ने की संभावना है जापान में। हमारे सारे जापानीज स्टॉक्स बहुत अच्छे परफॉर्म कर रहे हैं। आज मार्केट में सबसे बड़ा खबर है टाटा मोटर्स का। टाटा मोटर्स मद्रास के पास, मद्रास से 150 किलोमीटर दूर रानीपेट में एक नया प्लांट खोलने के लिए तैयार कर रिया है, तैयारी कर रही है। तमिलनाडु के सरकार के साथ उन्होंने समझौता की है। 9000 करोड़ इन्वेस्ट करेगी, एक 500 करोड़ का 500 एकड़ का नया प्लांट बनाएगी रानीपेट के पास, जहां एक बीएचएल प्लांट भी है। इस प्लांट में लगता है कि वो पैसेंजर व्हीकल्स बनाएंगे। टाटा केमिकल्स में टाटा केमिकल्स का दाम ऊपर जा रहा है क्योंकि उनका मार्केट कैप ही सिर्फ अट्ठाईस हज़ार करोड़ है और उस कंपनी में टाटा एंड सन्स की साढ़े तीन परसेंट के ऊपर की शेयर्स है। वो सिंपली वो साढ़े तीन करोड़ की तीन परसेंट की वैल्यूएशन ही मार्केट में उससे ज़्यादा, मार्केट कैप से ज़्यादा है। तो इतना हिडन जेम होने के कारण अभी भी टाटा केमिकल्स में प्राइस प्राइस रेस हो रही है। कल तो करेक्शन हुई थी नीजर्क रिएक्शन में, आज ऊपर जा रही है। इंटरनेशनल मार्केट और न्यूज़ है मार्केट में कि फेडरल बैंक और साउथ इंडियन बैंक को आरबीआई ने को ब्रांडेड क्रेडिट कार्ड लॉन्च करने से रोक लगा दी है। उन्होंने बोला है कि सारे डिटेल्स उनको दे दें। ये तो इन कंपनियों के लिए बुरा नहीं है, लेकिन मार्केट में प्राइस गिरावट है। लगभग पच्चीस रुपया में ट्रेड हो रहा था साउथ इंडियन बैंक, और 140 तक नीचे आ गया फेडरल बैंक। इन दोनों के कारण मार्केट में नर्वसनेस है, लेकिन नर्वस होने की कोई बात नहीं है। हमने आपको कंसिडर करने के लिए बोला था क्योंकि टू व्हीलर क्रेडिट कार्ड में ये दोनों बैंक मेजर प्लेयर्स नहीं है और अगर ये सैंक्शन भी होता उतना बड़ा प्लेयर नहीं बनते। तो मार्केट में लॉस होने की कोई वैलिड रीज़न नहीं है, लेकिन मार्केट उसको नीचे गिरना नीचे कर रही है प्राइस को। अगर साउथ इंडियन बैंक तेईस तक आ जाती है तो हम उनको कंसिडर कर सकते हैं। तो और साउथ इंडिया और फेडरल बैंक को 140 और एक के नीचे आज ही कंसिडर कर सकते हो आप। तो इन सबको देखते हुए इन सारी बैंक की स्टॉक्स कम हो रही हैं। इस स्टॉक्स दोनों स्टॉक्स को हम स्मॉल स्मॉल लेवल से कंसिडर कर रहे हैं, कंसिडर कर सकते हैं। बजाज ऑटो का न्यूज़ है, उनका बाईबैक ऑफर छः या सात टाइम ओवर सब्सक्राइब्ड है और वेट करके देखना चाहिए किसको ये किसके स्टॉक को उनको बाईबैक कंपनी ने किया, ने कंपनी ने किस किन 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 की स्टॉकों को कंपनी ने बाईबैक ऑफर में एक्सेप्ट की है। टाटा की सेमीकंडक्टर प्लांट गुजरात में तैयार हो गई है। फाउंडेशन स्टोन कल प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने लगाया और टाटा की पार्टनर पावर चिप कॉरपोरेशन ने अनाउंस कर लिया कि 2026 दिसंबर से उधर से ये शुरू होना चाहिए, चिप्स बाहर आना शुरू हो जाएगी। मैंने आपको पहले ही बोल दिया कि वेदांता का प्रोजेक्ट सक्सीड नहीं होगा, लेकिन टाटा का सक्सेसफुली हो सकता है। लगता है टाटा भारत की पहले ऐसी कंपनी होंगे जिसने पावर चिप मैन्युफैक्चरिंग शुरू कर ली। तो न्यूज़ और है कि रिलायंस ने डिज्नी की डील के कारण पैरामाउंट से डिसंगेज कर ली है। जो वायाकॉम में पैरामाउंट की तेरह परसेंट की स्टेक थी है, उसको रिलायंस ने बाईबैक कर ली है। तो वायाकॉम की बिजनेस फुल्ली रेडिंगटन की वायाकॉम फुल्ली रिलायंस की सब्सिडरी बन चुकी है। तो वायाकॉम अभी fully controlled by Reliance and joint venture partner होगा स्टार डिज्नी। तो यही न्यूज़ है कि और दूसरा तीसरा न्यूज़ ये है कि येस बैंक को बेचने के लिए तैयार हो रही है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया, ताकि कुछ कैश रियलाइज हो। अभी तक के लिए इतने ही। आज आपने इस पॉडकास्ट को सुना, इसके लिए मैं आपका आभारी हूँ। हो सके तो इस वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल नोटिफिकेशन दबाएं। इस वीडियो को अपने दोस्त और रिश्तेदार के पास भेजें और उनको देखने की आग्रह करें। धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद।